एवरीवन, क्या हाल चाल? Welcome to Unacademy NEET Toppers. My name is Nitesh Devnani और chemistry एजुकेटर एंड मेंटोर। सभी का स्वागत है बेटा सफलता सीरीज के नेक्स्ट वीडियो में। इस पर्टिकुलर सीरीज में हम लोग बेटा 15 से 20 मिनट में रैपिड रिवीजन करने वाले हैं। जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं चैप्टर के, जितने ट्रेंड्स होते हैं, जितने एक्सेप्शन होते हैं, सारी चीजें कवर करने वाले हैं। आज का बेटा चैप्टर क्या है? redox reaction. तो चलिए बेटा फटाफट से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बेटा redox reaction होती क्या है? ऐसी रिएक्शन जो जिसमें ऑक्सीडेशन भी होता है, जिसमें रिडक्शन भी होता है साइमल्टेनियसली, उसको क्या बोलते हैं? Redox reaction. ऑक्सीडेशन क्या है? इलेक्ट्रॉन का loss, removal of hydrogen, addition of oxygen या फिर ऑक्सीडेशन नंबर का इंक्रीज होना। तो हम लोगों को क्या ध्यान रखना है, ये जो लास्ट वाला पॉइंट है ये है हमारे लिए ऑक्सीडेशन। क्या? ऑक्सीडेशन नंबर का इंक्रीज होना। रिडक्शन क्या है? इलेक्ट्रॉन का gain, addition of hydrogen, removal of oxygen या फिर ऑक्सीडेशन नंबर का डिक्रीज होना, this is reduction. अब यहाँ पे देखिए ऑक्सीडेशन नंबर क्या है? ऑक्सीडेशन नंबर कुछ नहीं है बेटा, चार्ज है। किस पे बेस होता है बेटा? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बेसिस पे। ठीक है, यहाँ पे देखिए जैसे हम लोग बात करें हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन है, तो आप लोगों का हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम, तो हाइड्रोजन की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आ गई? इसको बेटा हम लोग करेक्ट करेंगे, इसको करेक्ट करेंगे। हाइड्रोजन की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आ गई यहाँ पे? प्लस का वन आ गया। ठीक है, अब यहाँ पे देखो सोडियम है और हाइड्रोजन है, तो सोडियम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा, जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा उस पर नेगेटिव चार्ज आएगा। कितना आ गया? माइनस वन। यहाँ पे देखो एच एफ है, यहाँ पे देखिए एच एफ है। अब यहाँ पे आप ध्यान से देखो तो फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा, तो फ्लोरीन पे माइनस वन, तो हाइड्रोजन पे कितना? प्लस वन। ये हाइड्रोजन की लिखी हुई है। ठीक है, ऐसे फ्लोरीन की बात करें तो यहाँ पे देखो एफ टू है, एफ टू का बेटा बॉन्ड कैसा है? एफ टू का बॉन्ड ऐसा है, तो क्या दोनों की दोनों सेम एटम्स हैं? हाँ जी, जब दोनों सेम एटम्स हैं तो दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम, तो कोई चार्ज डेवलप नहीं होगा, चार्ज क्या आ गया? जीरो। ठीक है, ऐसे देखो एन एफ थ्री माइनस, यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है कि fluorine always exist as minus one. क्यों? क्योंकि फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज्यादा होती है, तो फ्लोरीन हमेशा माइनस वन में करेगा, फ्लोरीन हमेशा माइनस वन में करेगा। यहाँ पे देखो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन जनरली किसमें करता है बेटा? माइनस टू में, लेकिन ऐसे कुछ केसेस हैं जिसमें वो माइनस वन में भी करेगा, जैसे परऑक्साइड, जैसे प्लस वन में भी करेगा, जैसे आप लोग फ्लोरीन के साथ लगा दोगे तो किसमें एग्जिस्ट करेगा? प्लस वन में, और सुपर ऑक्साइड, सुपर ऑक्साइड में माइनस हाफ में भी कर सकता है, मतलब फ्रैक्शनल ऑक्सीडेशन नंबर भी होता है। ठीक है, अच्छा कहीं पे भी अगर अमलगम है तो ध्यान रखना, सो, जैसे ये सोडियम का अमलगम है, सोडियम और मरकरी के रिएक्शन, तो सोडियम की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है? जीरो, क्योंकि इसमें कोई इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर नहीं होता, ये नेटिव स्टेट में होता है। अब ये बेटा एक्स वाला मेथड है, एक्स वाला मेथड क्या है? जैसे सपोज करो आप लोगों को H two S O four की आ, निकालनी है, आप लोगों को ऑक्सीडेशन स्टेट सल्फर की निकालनी है इसमें, तो हाइड्रोजन देखो एग्जिस्ट किसमें करेगा? प्लस वन में, तो टू इंटू प्लस वन।
एक्स मान लिया सल्फर का, चार ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन का जनरली मतलब मान लो 98% केसेस में क्या लेगा, माइनस टू, तो four into minus two equals to total charge. Total charge कितना है बेटा इस पे, जीरो, तो इक्वल्स टू जीरो। तो एक्स पे सल्फर पे कितना चार्ज आ गया, प्लस सिक्स। ऐसे देखो एनओ थ्री माइनस, नाइट्रोजन का निकालना है, एक्स मान लिया, एक्स वाला मेथड बोलते हैं इसे, है ना, ठीक है, है ना। यहाँ पे ऑक्सीजन है कितने हैं, तीन, तो थ्री इंटू माइनस टू, क्यों, क्योंकि ऑक्सीजन माइनस टू में एग्जिस्ट करता है, equals to total charge. Total charge कितना है, माइनस वन, माइनस वन, तो एक्स कितना आ गया यहाँ पे, प्लस फाइव आ गया। आई बात समझ में? ऐसे ही आप ऑक्सलेट का निकाल सकते हो। अब यहाँ पे देखो आपको क्या दे रखा है, जैसे आप लोगों को ये भी चीज दे रखी है, हाँ जैसे यहाँ पे देखो, जैसे यहाँ पे देखो ये दे रखा है, तो देखो पोटेशियम है, पोटेशियम कैसे एग्जिस्ट करता है, प्लस वन में, तो four into plus one. Iron का निकालना है, एक्स मान लिया, साइनाइड सी एन माइनस होता है, तो six into minus one is zero, तो एक्स कितना आ गया, प्लस टू। तो इस तरीके से निकाल सकते हो। ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स, सबसे पहली बात तो ये हम लोगों को कॉम्प्लेक्स याद होना चाहिए, बिल्कुल याद होना चाहिए, है ना, ये कॉम्प्लेक्स भी हमें याद होना चाहिए, और ये भी पता होना चाहिए कि इसमें एनओ जो होता है वो प्लस वन में होता है और आयरन जो होता है वो भी प्लस वन में होता है। वो किसमें होता है बेटा, प्लस वन में होता है। यहाँ पे सही करो यार, यहाँ पे सही करो, ये रहा ना, सॉरी सॉरी सॉरी, ये रहा, ये रहा, एक्स किसमें बेटा, प्लस वन में, तो आयरन भी बेटा प्लस वन में होता है और एनओ भी प्लस वन में होता है, बिल्कुल ठीक है। अब यहाँ पे देखो मैक्सिमम और मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट, ग्रुप 14 की मिनिमम कितनी है, minus four, maximum plus four, group 15 की माइनस थ्री प्लस फाइव, ग्रुप 17 की, ग्रुप 17 की बेटा, ग्रुप 17 की कितनी है बेटा यहाँ पे, ग्रुप 17 की माइनस वन और प्लस सेवन। तो अगर ग्रुप 16 की मैं लिखना चाहूं तो कितनी हो जाएगी, माइनस टू और प्लस छह, बिल्कुल सही है सर। अब यहाँ पे देखो ये कैरोज एसिड है, ये मार्शल्स एसिड है, इसके हम लोगों को फॉर्मूले पता होने चाहिए, इनके फॉर्मूले हमको पता होने चाहिए, ठीक है। अब जैसे देखो यहाँ पे C R O five, C R O five का स्ट्रक्चर कैसा रहता है बेटा, बटरफ्लाई स्ट्रक्चर रहता है। तो यहाँ पे स्ट्रक्चर बनाओ बेटा सी आर ओ फाइव का, C R double bond O, इधर ओ ओ इधर, ये ऐसे बटरफ्लाई स्ट्रक्चर रहता है, बटरफ्लाई स्ट्रक्चर रहता है। यहाँ पे क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आती है बेटा, प्लस सिक्स आती है। देखिए लिख भी रखिए, देखिए यहाँ पे लिख भी रखी है, ठीक है। अब देखो रिड्यूसिंग एजेंट, रिड्यूसिंग एजेंट कौन है, जो खुद का ऑक्सीडेशन होगा, खुद का ऑक्सीडेशन होगा तो रिड्यूसिंग एजेंट। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन है, जो खुद का रिडक्शन करवाएगा। यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो ये इक्वेशन दे रखी है और ये आप लोगों को ऑक्सीडेशन और रिडक्शन, ये ये बड़ा इजी है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे देखो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक ऐसा एलिमेंट जो सिर्फ और सिर्फ अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में, अगर कोई एलिमेंट अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में है, है ना, अगर कोई एलिमेंट अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में है तो it will behave only as oxidising agent, only as oxidising agent. जैसे K M N O four, K M N O four किसमें है बेटा, मैंगनीज किसमें, प्लस सेवन में, प्लस सेवन में है तो ये अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में है। तो अगर हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में होगा तो it will behave only as oxidising agent. अगर कोई सा भी एलिमेंट अपनी मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में है।
मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में, तो वो कैसे बिहेव करेगा? Only as a reducing agent. जैसे यहाँ पे कार्बन, कार्बन किसमें बेटा? माइनस फोर में, माइनस फोर में है तो मिनिमम में है, मिनिमम में है तो it will behave only as reducing agent. और अगर बीच में फंस गया, it is acting as it, मतलब बीच में है, जो, जो आपकी ऑक्सीडेशन स्टेट है वो बीच में है, इंटरमीडिएट ऑक्सीडेशन स्टेट है, तो दोनों की तरह बिहेव करेगा, oxidising as well as reducing. यहां से सवाल बनता है, जैसे एच एन ओ टू, यहाँ पे नाइट्रोजन की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है? प्लस थ्री है ना, तो ये बीच में है। नाइट्रोजन की लोएस्ट कितनी होती है? माइनस थ्री, हाईएस्ट कितनी होती है? प्लस फाइव। नाइट्रोजन एग्जिस्ट करता है बेटा माइनस थ्री से प्लस फाइव, तो जो ये प्लस थ्री आ रहा है ये बीच में आ रहा है, हाँ, तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह भी बिहेव करेगा, रिड्यूसिंग एजेंट की तरह भी बिहेव करेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये एनसीईआरटी में कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं, जैसे कार्बन सबऑक्साइड, तो इसमें अगर कार्बन की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालो तो कितनी आती है? फोर बाई थ्री। एक बात हमेशा ध्यान रखना, जो भी फ्रैक्शनल ऑक्सीडेशन नंबर आती है वो क्या होती है बेटा? एवरेज होती है। वो क्या होती है? एवरेज होती है। यहाँ पे जैसे देखिए, जैसे यहाँ पे देखिए, इस वाले कार्बन की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है? प्लस टू, इसकी कितनी है? जीरो, इसकी कितनी है बेटा? प्लस टू। तो टोटल चार्ज कार्बन पे कितना है? Plus two, zero, plus two, कितना है? Plus four. कितने कार्बन में डिवाइडेड है? तीन कार्बन, तीन कार्बन है बेटा सी थ्री ओ टू, तो फोर बाय थ्री। तो ये एवरेज आया, इंडिविजुअल कभी भी एवरेज नहीं आएगा। देखो यहाँ पे प्लस टू, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे प्लस टू, इंडिविजुअल कभी भी एवरेज नहीं आएगा। एवरेज आ रहा है इसका मतलब क्या है आपका, फ्रैक्शनल आ रहा है इसका मतलब क्या है बेटा? एवरेज है। इंडिविजुअल कभी भी फ्रैक्शनल नहीं आएगा, मैं रिपीट कर दे रहा हूं। लेकिन अगर फ्रैक्शनल आ रहा है तो इसका मतलब क्या है? एवरेज। जैसे यहाँ पे देखो, जैसे यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, ये क्या है बेटा? फ्रैक्शन है, तो ये क्या होगी बेटा? एवरेज होगी। लेकिन अगर आप इंडिविजुअल निकालोगे ब्रोमीन पे तो कितनी आएगी? इस पे आएगी बेटा प्लस सिक्स, इस पे आएगी बेटा प्लस फोर, इस पे आएगी प्लस सिक्स। तो यहाँ पे देखो plus six, plus four, plus six, total charge कितना हो गया? प्लस सोलह डिवाइडेड बाय तीन ब्रोमीन, तो ये रहा प्लस सोलह बाय तीन, तो ये एवरेज है। इंडिविजुअल कभी भी फ्रैक्शनल नहीं आएगा, ठीक है। अब देखो वैलेंसी फैक्टर है ना, एसिड्स के लिए वैलेंसी फैक्टर कितना होता है? कितने H प्लस आयन दे रहे हो, जैसे एच सी एल कितने देता है? एक, एच टू एस ओ फोर कितने देता है? एक, एच एन ओ थ्री कितने देता है? एक देता है, ठीक है। यहाँ पे देखो बेस, बेस के लिए एन फैक्टर कितना हो जाएगा? कितने ओ एच माइनस आयन दे रहे हो, तो जैसे एन ए ओ एच कितना देता है? एक, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड दो, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड तीन। लेकिन अब यहाँ पे देखो ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है। जैसे देखो एच, ये इक्वेशंस दे रखी हैं अलग अलग, एन फैक्टर सेम सब्सटेंस का वेरी कर सकता है, वो ये प्रूफ है। कैसे? यहाँ पे आप ध्यान से देखो कितने H प्लस है, यहाँ पे आप ध्यान से देखो कितने H प्लस है, यहाँ पे तीन है सर, बिल्कुल सही है, है ना। मेरे को एच थ्री पी ओ फोर का निकालना है एन फैक्टर, यहाँ पे कितने? तीन। यहाँ पे आप प्रोडक्ट में देखो क्या अभी भी दो H प्लस पड़े हुए हैं? हाँ जी। तो एक बात बताओ, आपके पास बेटा तीन रुपए थे, आपके पास अभी भी दो रुपए हैं, तो आपने खर्च कितने करे? एक रुपया ही तो खर्च करा, तो आपने एक H प्लस ही तो रिलीज करा। जितने H प्लस रिलीज करोगे उतना एन फैक्टर। कितने H प्लस रिलीज करे? एक, तो यहाँ पे देखो एन फैक्टर कितना है? वन है। तभी देखो एन फैक्टर कितना लग रहा है? वन है। यहाँ पे देखिए कितना है, यहाँ पे देखिए कितना है एच थ्री पी ओ फोर में तीन एच प्लस है, देखो तीन एच प्लस है, हाँ जी। यहाँ पे कितने हैं? यहाँ पे एक ही है, तो बेटा तीन रुपए थे, अभी आपके पास कितना है, एक रुपया है, तो खर्च कितने करे, दो, दो रुपए, मतलब दो एच प्लस गए तो एन फैक्टर दो। यहाँ पे तीन है, हाँ जी, है ना। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक भी नहीं है, हाइड्रोजन गया, हाइड्रोजन गया, तो तीन के तीन खर्च कर दिए, तीन के तीन एच प्लस गए तो एन फैक्टर तीन, ठीक है। ऐसे देखो सॉल्ट में, सॉल्ट में आप क्या बताते हो, टोटल पॉजिटिव चार्ज या फिर टोटल नेगेटिव चार्ज, कुछ भी बता दो जो इजी लगे। जैसे NaCl, तो Na किसमें एग्जिस्ट कर रहा है, प्लस वन में, Cl किसमें, माइनस वन में, है ना, तो एन फैक्टर कितना हो गया, वन हो गया। तो टोटल पॉजिटिव चार्ज या टोटल नेगेटिव चार्ज। चार्ज का एन फैक्टर क्या होता है, चार्ज, जैसे Na plus है तो चार्ज कितना है, वन, तो N factor one. Aluminium plus three charge कितना है, तीन, तो एन फैक्टर तीन। O two minus charge कितना है, दो, तो दो, ठीक है। एलिमेंट का एन फैक्टर कितना होता है, उसकी वैलेंसी, जैसे सोडियम की वैलेंसी कितनी है बेटा, वन, सोडियम की वैलेंसी कितनी है बेटा, वन है, ठीक है, तो एन फैक्टर वन। मैग्नीशियम की कितनी, टू, एल्यूमिनियम की कितनी, थ्री, ऑक्सीजन की कितनी, टू। तो अगर एलिमेंटल स्टेट में तो उसकी वैलेंसी होती है। अब यहाँ देखिए, यहाँ देखिए, यहाँ देखिए, अब यहाँ पे आप लोगों को दे रखा है एन फैक्टर फॉर रिएक्शंस। अब एन फैक्टर फॉर रिएक्शन आप कैसे निकालते हो, change in oxidation number into number of atoms, इसका क्या है, सबमिशन है। जैसे यहाँ पे देखो, जैसे यहाँ पे देखो आप लोगों का K M N O four, manganese किसमें है, प्लस सेवन में है। अब यहाँ पे देखो एसिडिक मीडियम में प्लस सेवन में मैंगनीज कहाँ जाता है, प्लस टू में। चेंज कितने का, प्लस सेवन से प्लस टू गए, चेंज कितने का, पांच का, तो पांच का चेंज, पांच का एन फैक्टर। न्यूट्रल मीडियम में प्लस फोर जाता है, प्लस सेवन से प्लस फोर जा रहा है, चेंज कितने का, तीन का, एन फैक्टर तीन। प्लस सेवन से प्लस सिक्स जा रहा है, किसमें, बेसिक मीडियम में, चेंज कितने का, एक का, एन फैक्टर वन। ऐसे यहाँ पे फेरस ऑक्सलेट का एग्जांपल दे रखा है, एग्जांपल देख लेना। डिस्प्रोपोर्शनेशन, डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन वो है जिसमें सेम एलिमेंट का, ये बहुत बेहद इंपॉर्टेंट है, सेम एलिमेंट का ऑक्सीडेशन हो और सेम एलिमेंट का रिडक्शन हो। कैसे, जैसे यहाँ पे देखो Cl2 zero में है, कहां गया, माइनस वन में, तो ऑक्सीडेशन नंबर कम हुआ, this is reduction. Cl2 zero में है, कहां गया, प्लस वन में, तो ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ा, तो दिस इज ऑक्सीडेशन। तो क्या क्लोरीन का ही रिडक्शन हो रहा है? हाँ। क्लोरीन का ही ऑक्सीडेशन हो रहा है? हाँ। तो इसमें यहाँ पे क्लोरीन का क्या हो रहा है, डिस्प्रोपोर्शनेशन। ये रिएक्शन बेहद इंपॉर्टेंट है, पीवाईक्यू में आ चुका है। NaOH के साथ अगर रिएक्शन कराते हो क्लोरीन की, कोल्ड एंड डाइल्यूट है, तो ये जाता है NaCl and NaCl, NaClO में। और उधर ही बेटा अगर आप NaOH को हॉट एंड कॉन्सेंट्रेटेड ले लोगे तो ये जाएगा NaCl और NaClO3। ये याद रखना है, कोल्ड एंड डाइल्यूट में अलग चलता है और हॉट एंड कॉन्सेंट्रेटेड में अलग चलता है, ठीक है। Fluorine does not show disproportionation, क्यों नहीं शो करता? क्योंकि फ्लोरीन बेटा प्लस में कभी भी नहीं जाएगा। डिस्प्रोपोर्शनेशन में जाने के लिए आप लोगों को, जैसे क्लोरीन जीरो में था, जैसे अब देखो क्लोरीन जीरो में था तो वो माइनस में भी गया, वो प्लस में भी गया। फ्लोरीन बोल रहा है हम सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव हैं, तो हम माइनस में तो चले जाएंगे, जीरो से माइनस वन तो चले जाएंगे, लेकिन प्लस वन कभी भी नहीं जा पाएंगे। तो fluorine does not show disproportionation, ठीक है। इक्विवेलेंट वेट क्या होता है बेटा? इक्विवेलेंट वेट होता है molar mass upon N factor. Molar mass हमें पता है, जैसे H two S O four का मोलर मास कितना है बेटा, 98। एन फैक्टर कितना, कितने एच प्लस देगा, दो एच प्लस, तो एन फैक्टर दो। इक्विवेलेंट वेट कितना हो गया, 98 बाय टू। जैसे यहाँ पे देखो H three P O four, S three P O four molar mass कितना हो गया? 98 एन फैक्टर कितना है? तीन, क्योंकि तीन एच प्लस देता है। NaCl molar mass कितना? 58.5 एन फैक्टर कितना? वन वन क्यों? क्योंकि सॉल्ट है बेटा। टोटल पॉजिटिव चार्ज कितना? Plus one total negative charge कितना बेटा? माइनस वन सही है? ठीक है सर। अब यहाँ देखिए। नॉर्मेलिटी कैसे निकालते हो? Number of gram equivalent upon volume of solution in litre. Gram equivalent कैसे निकालते हैं? Given mass upon equivalent mass. ये दो रिलेशन है बेटा नॉर्मेलिटी और मोलैरिटी, मोल्स और इक्विवेलेंट में कुछ नहीं। Normality equals to molarity into N factor और equivalent equals to moles into N factor. ठीक है। लॉ ऑफ केमिकल इक्विवेलेंस ये क्या बोलता है? कोई सी भी केमिकल इक्वेशन हो, अनबैलेंस्ड फॉर्म में हो, भले कोई दिक्कत की बात नहीं, उसमें सभी के ग्राम इक्विवेलेंट, जितने रिएक्टेंट है जितने प्रोडक्ट है बेटा, हजार रिएक्टेंट हो हजार प्रोडक्ट हो, कुछ फर्क नहीं पड़े, जितने रिएक्टेंट है जितने प्रोडक्ट हैं सबके ग्राम इक्विवेलेंट क्या रहेंगे? बराबर रहेंगे। Gram equivalent A B C D सबके क्या है? बराबर है। टाइट्रेशन बेटा, टाइट्रेशन का आपका फॉर्मूला क्या रहता है? टाइट्रेशन का आपका ये फॉर्मूला रहता है N one N two V two equals to N one V one, या फिर आप चाहो तो इसी को ही इसमें भी लिख सकते हो एन टू एन एफ टू, ये क्या है? इसके मोल्स इंटू इसका एन फैक्टर, एन वन इसके मोल्स इंटू इसका एन फैक्टर। दो कंपोनेंट होते हैं बेटा टाइट्रेशन में, तो मोल्स इंटू एन फैक्टर क्या रहता है? कांस्टेंट रहता है। ठीक है, यहाँ पे जैसे देखो ये दे रखी है, ये आप लोगों की ये ये जैसे टाइट्रेशन देखो K two C R two O seven की टाइट्रेशन है ना, यहाँ पे आपका क्रोमियम किसमें बेटा? प्लस सिक्स में, प्लस सिक्स से कहां जाता है ये? प्लस थ्री में जाता है। इसका एन फैक्टर कितना रहता है? K two C R two O seven का एन फैक्टर कितना रहता है? छह रहता है। यहाँ पे इंडिकेटर्स की जरूरत पड़ती है, इंडिकेटर्स क्या है बेटा? डाइफिनाइलामीन, पोटेशियम फेरोसाइनाइड। ठीक है, ये दे रखी है चीजें, ये आप लोग एनसीईआरटी में दे रखी है। के एम एन ओ फोर का टाइट्रेशन बेटा है ना, अभी अभी मैंने आप लोगों को बताया K M N O four plus seven में है, एसिडिक मीडियम में कहाँ जाता है बेटा? प्लस टू में, न्यूट्रल में प्लस फोर में, बेसिक में प्लस सिक्स में। बिल्कुल सही। एक बात ध्यान रखना, K M N O four is a self indicator, इसमें मतलब आपको एक्सटर्नली कोई इंडिकेटर डालने की जरूरत नहीं होती है, पिंक से ये कलरलेस चले जाता है। और एक, एक और लास्ट में आप लोगों को एनसीईआरटी में दे रखी है आयोडीन की टाइट्रेशन। ठीक है, सबसे पहले बात तो इंडिकेटर क्या है? Starch solution. आयोडीन की दो टाइट्रेशन होती है, एक होती है बेटा आयोडीमेट्री, आयोडोमेट्री। इसको बेटा याद मैं कैसे कराता हूं, देखिए आयोडी, आयोडी, आई यूज हो रहा है यहाँ पे, तो डायरेक्टली आयोडीन इज यूज्ड। अगर डायरेक्टली आयोडीन यूज हो रहा है तो उसको हम क्या बोलेंगे बेटा? आयोडी, डी, यहाँ पे देखो आइए ना, आइए ना, हाँ। और अगर डायरेक्टली आयोडीन यूज नहीं हो रहा है तो उसको हम क्या बोलेंगे? डो, डो, आयो डो, समझे? ठीक है, तो ये है बेटा, यहाँ पे बेटा चैप्टर समाप्त होता है, छोटा सा चैप्टर। आई होप आप लोगों को मजा आ रहा है सफलता सीरीज में। मुझे फटाफट से बेटा कमेंट करके बताना है ना, और, और भी बेटा बहुत सारे वीडियोस आ रहे हैं, है ना, डेली आप लोगों का एक वीडियो आ जाएगा, टेंशन की बात बिल्कुल भी नहीं करिए। ठीक है, फटाफट से पहले बेटा वीडियो को लाइक कर दो, शेयर करना है आप सभी दोस्तों के साथ। ये जो वीडियोस है बेटा बहुत मेहनत से बन रहे हैं, सभी बच्चों के साथ शेयर करना है। और बेटा ए I am T दे रहे हो, हर किसी को ए I am T देना है, हर कोई ए I am T देगा। कोड बेटा आपको स्पार्टन लगाना है और इसमें एनरोल हो जाना है।
यहीं से ही बेटा सिलेक्शन होगा, इट इज एब्सोल्युटली फ्री। यहाँ पे आप लोगों को 7 free full length mock test मिल रहे हैं, रैंक प्रेडिक्टर मिल रहा है, हमें पता चलेगा कि यार हम लोग वीक कहाँ पे हैं और फिर वहीं से ही हम लोग हमारी प्रिपरेशन कर सकते हैं। As well as gift vouchers भी है यहाँ पे, तो आप लोगों को बेटा ये जरूर से देना है, ठीक है। कोई भी बेटा 24 का बच्चा है, 25 का बच्चा है, मन बना लिया है कि यार वही फोड़ना है, तो शौर्य बैच में आ जाइए। आप लोगों को अभी 20% ऑफ भी चल रहा है, स्पार्टन कोड लगा के आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिलेगा और साथ साथ में मेरी पर्सनल मेंटोरशिप में ऐड हो गए, ठीक है। पूरी chemistry आप लोगों को मैं करवाऊंगा, ठीक है। चलिए अच्छे से पढ़िए बेटा, वीडियो को खूब सारा लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और फिर मिलते हैं हम लोग हमारे ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। Alright, take care, bye bye.